वहाँ जो मैं लेकर गई वो भावना सेम ही थी, बिल्कुल भगवान जैसी। जो मेरे शेफ्स थे, मैंने उनको हमेशा अन्नपूर्णा की तरह समझा है और मैं उसी भावना से उसको लेकर गई थी। शायद वो भावना उन तक पहुँची भी जो मैं सिलेक्ट हुई और इतना आगे तक आ भी पाई।
The Himachali Podcast.
कैसा रहा आपका ये सफ़र?
हिमाचली जो क्विज़ीन है हमारी वो बहुत कम लोगों में जानी जाती है। बाहर तो इनफैक्ट लोगों को पता ही नहीं है कि हिमाचली food की जो जितनी सारी कम्प्लेक्सिटीज़ हैं और जो खाना बनाने की टेक्निक्स हमारे यहाँ यूज़ की जाती हैं, वो शायद मैंने कभी किसी और, मैंने बहुत सारे क्विजीन्स की स्टडी की है नेट पे, लेकिन मैंने कभी इतना सिंप्लिसिटी के साथ और इतने कम्प्लेक्स फ्लेवर्स देना, ये सिर्फ हिमाचली क्विजीन में ही मैंने अभी तक देखा है। मे बी लेटर ऑन मैं जब दुनिया एक्सप्लोर करूँगी तो खाने की समझ मुझे और बढ़ती जाएगी, लेकिन अभी तक जितना मेरा food के साथ एक्सपीरियंस है, आ, मैंने टाइम के साथ ये नोटिस किया कि हमारा जो हिमाचली food है वो बहुत कॉम्प्लेक्स है और उसमें सीखने की इतनी सारी चीज़ें हैं। अगर आप मतलब जैसा कि आपको पता है मेरी masterchef की जर्नी पे भी मैंने ऑडिशन जो आ, का पड़ाव जो पार किया था वो एक हिमाचल ऑन अ प्लेट के नाम से किया था।
धाम।
मैं उसे धाम नहीं कहूँगी क्योंकि धाम जो है वो एक ऑल टुगेदर डिफरेंट एक्सपीरियंस है जिसमें हमें नीचे टाट पे बिठाया जाता है, पतलों में खिलाया जाता है और मेहमान और भगवान एक समान कह के हमें ट्रीट किया जाता है। वहाँ जो मैं लेकर गई वो भावना सेम ही थी, बिल्कुल भगवान जैसी। जो मेरे शेफ्स थे मैंने उनको हमेशा अन्नपूर्णा की तरह समझा है और मैं उसी भावना से उसको लेकर गई थी। शायद वो भावना उन तक पहुँची भी जो मैं सिलेक्ट हुई और इतना आगे तक आ भी पाई। रही बात जीतने हारने की, आई थिंक कि जो कंपटीशन है उसमें जीतना हारना चला रहता है। जो बेसिकली मायने रखता है वो मायने ये रखता है कि आपने कितनी कोशिश की और आप कितना फेयरली कहाँ तक पहुँचे। तो मैंने कोई दिन ऐसा नहीं रहा masterchef में जहाँ पर एफ़र्ट्स नहीं डाले, मैंने अपने पूरे एफ़र्ट्स डाले। लाइफ ने मुझे जितना food के साथ एक्सपीरियंस दिया है आज तक और जितनी food की नॉलेज मैं खुद अपने परिस्थितियों के साथ कलेक्ट कर पाई हूँ, आई थिंक उस सारी चीज़ों ने मुझे इस जर्नी में बहुत ज़्यादा हेल्प किया।
The Himachali Podcast.